हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की कहानी का नाम है शर्मसार। ज्योति जैसे ही राहुल और ननद प्रिया के साथ घर में घुसी, सास नंदिनी जी की कड़कती आवाज़ गूंज गई, आ गई महारानी, हमारे घर की इज्जत की धज्जियां उड़ाकर समझाकर भेजा था कि सिर से पल्लू नहीं सरकना चाहिए, लेकिन तुम आजकल की लड़कियां चार किताबें क्या पढ़ लेती हैं, संस्कार और आदर करना भूल ही जाती हैं। जेठ के सामने बिना पर्दे के घूम रही थी और तो और साथ में बैठकर खाना चाय नाश्ता भी किया और फिर एक लंबा नॉन स्टॉप भाषण ज्योति को शर्मसार करने के लिए तब तक चालू था जब तक ज्योति ने आकर सास नंदिनी जी से माफ़ी नहीं मांगी। जब ज्योति माफ़ी मांगकर अपने कमरे में जा रही थी तो उसने सुना कि उसकी ननद प्रिया किसी से फ़ोन पर बातें कर रही थी। आज तो भाभी का चेहरा देखने लायक था। मैंने भी घर आने से पहले ही फ़ोन करके मम्मी को नमक मिर्च के साथ सब बता दिया था। मम्मी ने भाभी को इतना शर्मसार किया कि उन्हें पैर पकड़कर माफ़ी मांगनी पड़ी। सच कसम से मेरा बदला पूरा हो गया। अब आगे से मुझे अपना सामान लेने से मना करने से पहले सौ बार सोचेंगी। और फिर प्रिया हंसने लगी। प्रिया की बात सुन ज्योति हैरान रह गई। अब उसे समझ आया कि वहाँ की बात मम्मी जी को कैसे पता चली। मन तो किया कि ननद को जाकर एक थप्पड़ लगा दे, लेकिन क्या करे, मायके के संस्कार बीच में आ गए। और फिर अभी घर का माहौल शांत हुआ था, उसमें फिर से चिंगारी नहीं दे सकती थी। चुपचाप कमरे में आ गई और सोचने लगी कि बचपन से जिसे फूफा बोलती रही, आज अचानक जेठ बन गए तो क्या पहले का रिश्ता भूल जाऊं। ज्योति की शादी दो महीने पहले ही अपनी दूर के रिश्ते की जानकी बुआ के रिश्तेदारी में हुई और इस रिश्तेदारी से बुआ फूफा ससुराल पक्ष की तरफ से जेठ जेठानी हो गए थे। आज जानकी बुआ मतलब जेठानी ने उसे और राहुल को लंच पर बुलाया था। नज़र रखने के लिए सासू जी ने प्रिया को भी साथ भेज दिया था। वहाँ जानकी बुआ और फूफा जी ने देखा तो कहा, ज्योति तुम आराम से बैठो, ससुराल में नहीं अपने मायके में हो। तुम्हारी बुआ फूफा ने लंच पर बुलाया है, जेठ जेठानी ने नहीं। तब राहुल ने भी मुस्कुराकर इजाज़त दे दी, लेकिन अब मम्मी के सामने सच ना बोला गया। ज्योति का रिश्ता जब राहुल से हुआ था तब उसके मायके वालों को यही लगा कि जब जानकी की सास उसे बेटी का मान देती हैं तो नंदिनी जी के घर का भी माहौल वैसा ही होगा। लेकिन नंदिनी जी की सोच बहुत अलग थी। उनके घर में बहू और बेटी के लिए अलग नियम हैं। उनके राज में मजाल है कि ज्योति के सिर से पल्लू सरक जाए। घर में कोई भी आए, फिर वो रिश्ते में ज्योति से छोटा ही क्यों ना हो, सिर से पल्लू नहीं सरकना चाहिए। उसने राहुल से कहा तो उसने यही कहा कि यह सब मम्मी के नियम हैं और फिर सिर ढककर रखने में समस्या किस बात की है। ज्योति सिर के पल्लू के साथ ही ससुराल में अपने आप को ढालने लगी। उसकी शादी को छह महीने होते होते ननद की भी शादी हो गई और यह भी इत्तेफाक की बात थी कि ज्योति और प्रिया ने एक साथ एक महीने के अंतराल में मां बनने की खुशखबरी सुनाई। पांचवा महीना लगते ही नंदिनी जी ने प्रिया को मायके बुला लिया, लेकिन ज्योति को मायके नहीं भेजा। नंदिनी जी प्रिया से कोई काम नहीं करवाती थीं, लेकिन ज्योति को सभी काम करने पड़ते और वो भी सिर से पल्लू सरकाए बगैर।
गर्मी बहुत थी, साड़ी पहनकर किचन में काम करना और वो भी सिर पर पल्लू लेकर ज्योति को बहुत घबराहट हो रही थी। सुबह से ही उसका जी मिचला रहा था। उसने राहुल से कहा, सुनिए जी, आज तबीयत ठीक नहीं लग रही और गर्मी भी बहुत है, तो आज क्या मैं कॉटन की ढीली गाउन पहन लूँ? राहुल भी उसकी परेशानी समझ रहा था। उसने हाँ कर दिया। ज्योति ने गाउन पहना और सिर पर दुपट्टा रख लिया और किचन में जाने लगी। प्रिया ने देखा तो धीरे से नंदिनी जी को इशारे से दिखाया। गाउन में ज्योति को देखते ही नंदिनी जी शुरू हो गईं, ओहो क्या बात है। आज महारानी जी भूल गई हैं क्या कि वो ससुराल में हैं ना कि मायके में। मम्मी जी भूली नहीं हूँ, आज गर्मी बहुत है जिसकी वजह से मेरा जी बहुत मिचला रहा, ढीले कपड़े पहनने का मन कर रहा था, इसलिए। ज्योति अपनी बात पूरी कर ही नहीं पाई थी कि नंदिनी जी उसे रोककर बोली। तुम्हारा मन महारानी जी, ससुराल में अपना मन मेरा मन जैसा कुछ नहीं होता, इसलिए चुपचाप जाकर साड़ी पहनो। आज गर्मी बहुत है, इसलिए मैंने ही ज्योति से कहा कि वो भी प्रिया के जैसे ढीले गाउन पहन ले। राहुल कमरे से बाहर आकर बोला। हाय दया, आज तो हमारे बिटवा की जुबान मेरे सामने खुलने लगी। कौन सा जादू मंत्र की है यह? नंदिनी जी से यह सहन नहीं हुआ कि उनके बेटे ने बहू का पक्ष लिया और फिर शुरू हो गया उनका नॉन स्टॉप बड़बड़ करना। बात बढ़ती देख ज्योति ने वापस से साड़ी पहन ली और अपने आंसुओं को पल्लू से पोंछकर सिर पर रख किचन में आ गई। नंदिनी जी की जुबान का ब्रेक दरवाजे की घंटी बजने के बाद बंद हुई। राहुल ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला तो सामने प्रिया के ससुराल वाले खड़े थे। प्रिया के सास ससुर को देख नंदिनी जी की कड़वी जुबान सहज सी मीठी हो गई। अहो भाग्य, आप हमारे घर आए, आइए बहन जी, आइए भाई साहब, आपका स्वागत है। किचन में जाकर ज्योति को चाय नाश्ते का प्रबंध करने को कहा और आकर बैठ गईं। समधिन उर्मिला जी ने प्रिया के बारे में पूछा, बहन जी हम तो यहाँ पर अपनी बहू प्रिया से मिलने आए हैं, कहाँ है वो? बहन जी गर्मी बहुत है, इसलिए प्रिया अपने एसी कमरे में आराम कर रही है। आपको तो पता ही होगा कि गर्भावस्था में गर्मी बहुत लगती है। आप चलिए, आप भी उसी के कमरे में चलकर मिल लीजिए। नंदिनी जी उर्मिला जी को प्रिया के कमरे में ले गईं। प्रिया गाउन पहनकर आराम से लेटे लेटे मोबाइल पर बिजी थी। अपनी सास को देखकर प्रिया पहले तो हैरान रह गई। फिर जैसे ही पैर छूने के लिए झुकने लगी तो नंदिनी जी लगभग चिल्ला ही पड़ी, अरे बेटा, इस अवस्था में ज़्यादा झुका नहीं जाता। क्यों बहन जी, मैं सही कह रही हूँ ना? उर्मिला जी ने भी मुस्कुराकर हामी भर दी। ज्योति चाय नाश्ता कमरे में ही ले आई और उर्मिला जी के पैर छूने लगी, लेकिन इस बार नंदिनी जी ने कुछ नहीं कहा। लेकिन उर्मिला जी ने उसे रोक लिया, नहीं बहू, इस अवस्था में ज़्यादा झुका नहीं जाता। क्यों समधन जी, सही कहा ना? अरे बहन जी, बड़ों का आशीर्वाद लेने के लिए इतना तो झुकना ही पड़ता है। नंदिनी जी खीसे निपोर कर बोली। उर्मिला जी वहाँ शाम तक रहीं और जाने से पहले वो ज्योति के पास गईं और उसे ढेरों आशीर्वाद दिया और नंदिनी जी से कहा, आप बहुत किस्मत वाली हैं।
जो आपको ज्योति जैसी समझदार और सुघड़ बहू मिली, जिसे रिश्ते निभाना बखूबी आता है। काश मेरी बहू में भी यह समझदारी होती। यह सुनने के बाद नंदिनी जी के होश उड़ गए। अरे बहन जी, आप ऐसा क्यों कह रही हैं? आपकी बहू मेरा मतलब मेरी प्रिया इससे भी ज़्यादा समझदार और सुघड़ है। वैसे तो मैं यहाँ अपनी बहू को देखने आई थी कि वो कैसी है, लेकिन यहाँ आकर पता चला कि मेरी बहू तो ठीक है, लेकिन समधन जी आपकी बहू ठीक नहीं है। उर्मिला जी की बात सुनकर नंदिनी जी शॉक्ड हो गईं और ज्योति को देखकर बोली, नहीं बहन जी, हमारी बहू तो ठीक है। आपकी सोच कितनी दोगली है समधन जी। जब से मैं आई हूँ यही नोटिस कर रही हूँ कि आपकी बहू के सर से जरा सा भी पल्ला सरकता तो आप उसे इशारों से या फिर आंखों से हड़का रही। आपकी बेटी गाउन पहनकर और आराम से एसी का मज़ा ले रही। लेकिन बहू साड़ी पहनकर गर्मी में इस हालत में भी काम कर रही और साथ ही साथ सिर का पल्लू भी संभाल रही। आपकी बेटी पैर छूने के लिए नहीं झुक सकती, लेकिन आपने बहू को नहीं मना किया, जबकि आपकी बहू भी तो प्रेग्नेंट है। अपनी बहू से आप सभी संस्कार की उम्मीद करती हैं, लेकिन अपनी बेटी को वही संस्कार देना कैसे भूल गईं। आपको बेटी का आराम दिखता है, लेकिन बहू की तकलीफ नहीं। कैसी माँ हैं आप जो बेटी और बहू में इतना अंतर कर लेती हैं। आपने कभी अपनी बेटी से पूछा है कि वो ससुराल में कैसे रहती है? कम से कम ज्योति बहू के जैसे तो बिल्कुल भी नहीं। आपने प्रिया को पाँचवें महीने में ही बुला लिया, लेकिन ज्योति को उसके मायके नहीं भेजा, क्यों? समधन जी, अब प्रिया की डिलीवरी मायके में नहीं ससुराल में ही होगी और आपको यकीन दिलाती हूँ कि मेरी बहू को अपने ससुराल में आपकी बहू के जैसे कोई तकलीफ नहीं होगी। नंदिनी जी जिन्होंने हमेशा दूसरों को शर्मसार किया, आज उर्मिला जी की बातों को सुनकर खुद ही शर्मसार होकर खड़ी थीं। आज उन्हें उर्मिला जी ने आईना दिखा दिया। नहीं बहन जी, ऐसा मत कहिए, आप मुझे और शर्मसार मत कीजिए। मैं आपसे वादा करती हूँ कि ज्योति बहू को भी वही मान सम्मान मिलेगा जो एक बेटी को मिलता है। हाथ जोड़कर नंदिनी जी उर्मिला जी के सामने खड़ी थीं और फिर ज्योति से भी माफ़ी मांगने लगी। ज्योति ने आगे बढ़कर नंदिनी जी का हाथ पकड़ लिया। नहीं मम्मी जी, यह हाथ माफ़ी के लिए नहीं, हमेशा आशीर्वाद देने के लिए ही उठाइएगा। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।